हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? dhara viddyut के पहले चैप्टर में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया था, वो था धारा क्या होती है। तो आवेश प्रवाह की दर धारा कहलाती है। धारा की दिशा, इलेक्ट्रॉन जिस दिशा में चलते हैं धारा उससे विपरीत दिशा में चलती है। और फिर हमने बात की थी अनुगमन वेग के किसी भी चालक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो त्वरित नहीं होते हैं, वो एक औसत वेग से चलते हैं, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चलते हैं, उसे हम कहते हैं अनुगमन वेग। और अब, अब एक नया लेक्चर, और इसे हम कह सकते हैं ऊर्जा का गुलदस्ता। ओम का नियम बहुत मायने रखता है धारा में, परंतु उससे पहले एक टॉपिक पढ़ेंगे हम धारा घनत्व, और फिर पढ़ने वाले हैं प्रतिरोध। प्रतिरोध यहां पे हम केवल इससे परिचय प्राप्त करेंगे, प्रतिरोध के आगे भी दो लेक्चर और होने वाले हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं धारा घनत्व से कि धारा घनत्व क्या होता है। सबसे पहली चीज, किसी भी चालक के प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली धारा को ही धारा घनत्व कहते हैं। यस यस, यहां पे हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे किसी चालक के, बात तो चालक की होगी क्योंकि धारा चालकों में प्रवाहित होती है, किसी चालक के एकांक अनुप्रस्थ काट के, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से गुजरने वाली, गुजरने वाली धारा को ही, यस, गुजरने वाली धारा को ही धारा घनत्व कहते हैं, धारा घनत्व कहते हैं। तो फैक्ट है कि ये तो धारा ही हो गई। कैसी धारा? जो एकांक क्षेत्रफल से गुजरती है। और आपको पता है यार कि धारा उस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के अधिकतर लंबवत ही गुजरती है, मतलब धारा की दिशा 90% केसेस में क्षेत्रफल सदिश की दिशा होती है, परंतु कुछ केस में अलग भी हो जाती है, उनकी भी हम बात करेंगे। परंतु अभी आपको चौंकाने की बात करें, चौंकाने वाली बात करें कि ये धारा ही होती है जो एकांक क्षेत्रफल से गुजर रही है, परंतु परंतु यह एक सदिश राशि है। लो, ये तो गड़बड़ हो गई, सदिश राशि है जबकि धारा तो अदिश है। एक बार फिर से बात करें, धारा अदिश क्यों है? क्योंकि ये सदिशों के योग का नियम नहीं मानती। मान लो यहां पे धारा तीन एम्पियर जा रही है, यहां से 90 डिग्री पे यहां पे धारा 5 एम्पियर आ रही है, तो फैक्ट है कि यहां पे हम इस तरफ भी धारा लें तो भी 8 एम्पियर होगी, यदि हम इसे हटा के ऐसी कर दें तो भी 8 एम्पियर ही होगी। मतलब इसमें कोई विशेष दिशा नहीं मिलेगी। परंतु यदि सदिश होता तो यहाँ पे 3 न्यूटन बल लग रहा होता और यहाँ पे लग रहा होता 5 न्यूटन बल, तो बच्चों परिणामी हमें अलग दिशा में मिलता और हमें मालूम है कि परिणामी यहाँ से यहाँ तक मिलने वाला था, जबकि धारा तो आप जहाँ पे वायर तो जोड़ दोगे उधर हमें धारा मिल जाती है। परंतु एक और बात बताएं यार कि जो धारा होती है ना, धारा के पास परिमाण भी होता है और दिशा भी होती है, बस ये सदिशों के योग के नियम को नहीं मानती, इसलिए हम इसे अदिश बोल देते हैं। परंतु कंफ्यूजन तो है यार कि सदिश वह राशि होती है जिनके पास परिमाण और दिशा दोनों होती है, और हमारी धारा के पास परिमाण और दिशा है, इसके बावजूद वो सदिशों के समूह की नहीं मानी जाती। उसका कारण केवल ये है कि वो सदिशों के योग के नियम का पालन नहीं करती है। परंतु फिर भी यार एक और चीज होती है, हमने यहाँ पे तीन चीजें बात की थी, एक अदिश, फिर दूसरी सदिश, और पता है तीसरी प्रदिश। प्रदिश, प्रदिश को English में टेंसर बोलते हैं। केवल परिमाण और इकाई, केवल परिमाण है ना। और इसके पास क्या होता है, इसके पास होती है परिमाण प्लस दिशा, जो कि हमारी धारा के पास है। इसके बावजूद इसे सदिश नहीं माना जाता है, क्योंकि आप यदि किसी समूह में हैं तो आपको समूह के नियमों का पालन करना पड़ेगा, धारा पालन नहीं करती। इसलिए इसे सामान्यतः अदिश बोलने की जगह प्रदिश बोल देते हैं, टेंसर बोल देते हैं। मतलब धारा एक प्रदिश राशि है। पर बच्चों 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 प्रदिश आपके सिलेबस में है ही नहीं।
परंतु यदि कहीं पे आपके पास कोई क्वेश्चन आता है, उसमें अदिश भी लिखा है और प्रदिश भी लिखा है, तो आपका उत्तर प्रदिश होगा, टेंसर होगा कि धारा एक प्रदिश राशि है, परंतु प्रदिश हमें नहीं पढ़ना होता है इलेवन ट्वेल्व में, इसलिए हम धारा को अदिश ही बोलते हैं, परंतु सच्चाई तो यह है प्रदिश होती है, टेंसर होती है। टेंसर क्या होता है? टेंसर एक कंफ्यूजिंग भौतिक राशि होती है जिसमें कंफ्यूजन होता है कि यार वो सदिश है कि अदिश है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो फिर हम कह देते हैं कि वो तो प्रदिश है, आइदर स्केलर और वेक्टर, या तो अदिश या सदिश। तो ऐसी राशियों को हम प्रदिश कहते हैं। पता बच्चों, दाब भी एक प्रदिश राशि होती है, दाब, प्रेशर। तो प्रदिश तो हमारे सिलेबस में है ही नहीं, इसलिए हमें उसकी ज़्यादा जानकारियां लेने की जरूरत नहीं है, परंतु सच्चाई ये है कि धारा प्रदिश होती है, टेंसर होती है, परंतु हम यहाँ पे उसे अदिश राशि पढ़ेंगे। परंतु प्रश्न ये तो ठीक है, ये तो हमने बता दिया आपको। प्रश्न ये है कि जब धारा अदिश राशि होती है, हम प्रदिश नहीं बोलेंगे, सुन लो आप, हम प्रदिश नहीं बोलेंगे, अदिश ही बोलेंगे, तो फिर ये धारा घनत्व वेक्टर कैसे हो सकता है, ये भी समझेंगे। धारा घनत्व का महत्व भी समझेंगे कि इसका महत्व क्या है। एक छोटे बच्चे को यदि आप एक छोटे गिलास में पानी दो तो वो दो घूंट पानी पी के संतुष्ट हो सकता है। यदि आपको एक गिलास पानी दें तो पूरा पी के भी यदि आप प्यासे हो तो आप और जरूरत पड़ेगी। और बच्चों कंपैरिजन है, गाय वगैरह को यदि हम एक गिलास पानी दें तो उन्हें तो पता ही नहीं लगेगा कि पानी पिया है कि नहीं। ये ही चीज यहाँ जोड़ेंगे, ये ही चीज यहाँ जोड़ेंगे। हमारे पास एक चालक है, परंतु वो चालक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बदलता चला गया है। ये है हमारे पास वो चालक, चालक है, चालक। मान लो इसमें इस दिशा में धारा बह रही है आई, ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, यहां से गुजर रही है वो आई। यार यहां पे अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा हो गया तो हम इसे I one बोल दें, और यहां से जो धारा गुजर रही है उसे हम आई टू बोल दें, और ये हमारे चालक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और ज्यादा हो गया तो हम मान लेते हैं कि यहां पे धारा I three.
गुजर रही है। इसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को ए वन बोल दो, इसके ए टू बोल दो और इसको ए थ्री बोल दो। देखो, समझो, सुनो, मनन करो कि ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम था, आई वन धारा थी। ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा हो गया तो आई टू धारा हो गई, और ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और ज्यादा हो गया तो वो आई थ्री धारा थी। अब आपसे पूछा गया, अब आपसे पूछा गया कि what is the relation between I one, I two and I three. उनने बोला कि आई वन, आई टू तथा आई थ्री में संबंध क्या है, संबंध क्या है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बताऊं कि जैसे पानी बहता है ना, वैसे ही धारा बहती है। बच्चों एक बात बताए, इसे पाइप मान लो, यदि यहां पे दो लीटर पानी भेजा तो यार गुजरेगा तो यहां से भी दो ही लीटर, यहां से भी दो ही लीटर गुजरेगा, पानी कम और ज्यादा कैसे हो जाएगा? तो बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आई वन बराबर आई टू बराबर I three होंगी, ये अलग-अलग हो ही नहीं सकती। तो ये तीनों धाराएं बिल्कुल बराबर होंगी। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा हो गया, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और ज्यादा हो गया। तो पता है, यदि ये डेफिनेशन आपने अभी सुन ली है, समझ ली है, तो आपको एक बात तो समझ में आ गई कि यहां पे आई वन बराबर आई होगा, यहां पे आई टू बराबर भी आई होगा, यहां पे I three बराबर भी आई होगा। बच्चों धारा घनत्व अलग-अलग होगा, क्योंकि प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली धारा को धारा घनत्व तो कहते हैं। मतलब ए वन से जो धारा घनत्व होगा वो जे वन होगा, ए टू से जो धारा घनत्व होगा वो जे टू होगा, और ए थ्री से धारा घनत्व जे थ्री होगा। और आपको पता है कि I one बराबर आई टू बराबर I three बराबर आई, लेट मान लिया हमने, तो ए वन पर यहां पे धारा घनत्व क्या होगा, जे वन बराबर हो जाएगा आई अपान ए वन। प्रति एकांक अनुप्रस्थ काट से हम यहाँ पे जे बोलते हैं तो आई अपान ए बोलते हैं, और हमने बोल दिया कि ये तो सदिश राशि है।
सदिश राशि है तो है, सिंपल सी बात है। अभी हम बात करने वाले हैं सदिश और अदिश वाली भी, परंतु अभी यहाँ पे जो धारा घनत्व होगा वो आई अपान ए वन होगा। यहाँ पे जो धारा घनत्व होगा जे टू बराबर हो जाएगा आई अपान ए टू, और यहाँ पे जो धारा घनत्व होगा जे थ्री बराबर हो जाएगा आई अपान ए थ्री। अब आपको एक बात समझ में आ गई होगी, ए वन छोटा है, ए टू उससे बड़ा है और ए थ्री सबसे बड़ा है। तो बच्चों सबसे कम धारा घनत्व जे थ्री होगा। मतलब ये जो हर है ना, हर बड़ा होता है तो भिन्न का मान कम हो जाता है, तो जे थ्री सबसे छोटा और उससे बड़ा हो जाएगा जे टू और सबसे बड़ा हो जाएगा जे वन। इसलिए हमें धारा घनत्व की जरूरत पड़ती है। अब, अब दूसरा प्रश्न आता है कि इसकी दिशा क्या होती है। दिशा क्या होती है ये समझने से पहले हम ये समझ लें कि ये जो है वो सदिश कैसे हो सकता है, क्योंकि ये तो एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली धारा ही है, तो सदिश कैसे हो सकता है। तो इससे आंसर आ जाएगा, आई बराबर क्या हो जाएगा, आई बराबर हो जाएगा J vector dot A vector. लो, तो हम धारा की एक नई परिभाषा गढ़ दें यहाँ पे। यस, धारा क्या है, धारा क्या है, दो सदिशों का अदिश गुणनफल, अदिश गुणनफल हो सकता है ना, क्या प्रॉब्लम है। जे आई बराबर J vector dot A vector, ये, ये हो सकता है। तो दो सदिशों का अदिश गुणनफल हो जाती है धारा, प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली धारा को ही धारा घनत्व तो कहते हैं। और बच्चों यदि हम इसे लिखें, आपको पता है ना A vector dot B vector बराबर क्या होता है, बराबर होता है A B cos theta. Yes, ये तो है अदिश गुणनफल, scalar product of two vector. तो हम इसे भी ऐसे ही लिख सकते हैं, आई बराबर जे ए कॉस थीटा। अब प्रश्न ये उठता है बच्चों कि थीटा कितना है, थीटा इज इक्वल टू कितना, ये बात जरा हमें समझनी है। और ये बात तो आपको समझ में आ गई, और धारा घनत्व तो सदिश राशि होता है ये बात भी आपको समझ में आ गई। तो फिर अब हमें समझने की जरूरत ये है कि ये थीटा क्या है। चलो इसके लिए अपन एक चालक बनाते हैं, फिर से इसे हम मिटा देते हैं। ये सब चीजें आप समझ गए हैं, परिभाषा नहीं मिटा रहे, परिभाषा लिखी रहने दे रहे हैं। और धारा घनत्व, इसकी हमें जरूरत पड़ेगी धारा घनत्व की।
ओम के नियम में इसकी जरूरत पड़ने वाली है। यस, ऐसा नहीं है कि हम फालतू चीज पढ़ रहे हैं। अब सुनो, थीटा की बात सुनो। मान लो हमारे पास ये कंडक्टर है ऐसा, और अब क्या हुआ कि इसका ये जो सिरा है वो थोड़ा सा ऐसा है। ऐसा हो सकता है ना कंडक्टर, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। मतलब ये है हमारे पास इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बीच से मिटा दे रहे हैं, ये ऐसा टेढ़ा हो गया। और हमने क्या बोला, धारा ऐसी चल रही है आई, ये ऐसी चल रही है, मतलब इधर से भी धारा जाएगी तो ऐसी जाएगी। अभी थीटा निकालेंगे और फिर हम बताएंगे कि धारा घनत्व की दिशा वास्तव में क्या होती है। पहले तो थीटा निकालें। अब आप देखो इसके मध्य बिंदु से क्षेत्रफल सदिश क्या होगा। आपको पता है बाहर की तरफ वो जो क्षेत्रफल है उसका जो लंब होगा वो क्षेत्रफल सदिश होगा। इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ये मान रहे हैं तो बच्चों ये होगा क्षेत्रफल सदिश। किसी भी, किसी भी क्षेत्रफल से लंबवत बाहर की तरफ उस क्षेत्रफल की दिशा होती है। मान लो हमारे पास ये एक क्षेत्रफल है तो इसका क्षेत्रफल सदिश ये होगा। हमारे पास ये एक क्षेत्रफल है तो इसका क्षेत्रफल सदिश ये होगा। हमारे पास ये एक क्षेत्रफल है तो इसका क्षेत्रफल सदिश ये होगा। किसी भी क्षेत्रफल के लंबवत। इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल से जानकारी चाहिए तो हमारा वेक्टर वाला वीडियो जरूर देख लो, जो कि आपको यूट्यूब पर उपलब्ध है। अब देखो, अब देखो ये जो क्षेत्रफल है ना, ये ना तो एक्स अक्ष में है। देखो ना हमारे पास क्या होता है, ये एक्स अक्ष और ये होता है वाई अक्ष। और जब भी कोई चीज एक्स और वाई अक्ष के अलावा किसी दिशा में होती है तो फिर वो दो घटकों में वियोजित हो जाती है। वेक्टर में आपको समझना पड़ेगा। और ये वाला कोण हम मान लेते हैं थीटा, तो इसका एक घटक ये हो जाएगा, इसे बोलेंगे ए कॉस थीटा, और एक इसके लंबवत घटक हो जाएगा ए साइन थीटा। थीटा समझ में आया? यस, क्षेत्रफल सदिश और धारा के बीच का कोण है थीटा। मतलब क्या हो गया? थीटा मतलब हो गया आपका क्षेत्रफल सदिश तथा धारा के मध्य, धारा के मध्य कोण।
अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके दो घटक हमें मिल गए, एक कॉस थीटा आई और एक ए साइन थीटा, ये इसका लंबवत घटक है। तो हमेशा हमेशा जो घटक आता ना है वो हमने क्या बोले, क्षेत्रफल सदिश का वह घटक जो धारा की दिशा में हो, धारा की दिशा में हो, उसे ही धारा घनत्व में लिया जाता है, धारा घनत्व में लिया जाता है। और बच्चों बच्चों हम पहले ही ले चुके हैं ये तो, ये ये ए कॉस थीटा, ये वाला घटक, समझे आप, ये ए कॉस थीटा। तो हमारे पास क्या आ गया, I is equal to J A cos theta. और फिर थीटा अब आपको समझ में आ गया है, क्षेत्रफल सदिश तथा धारा के मध्य कोण है, और कौन सा घटक लेने वाले हैं, जो धारा की दिशा में हो, समझे। तो थीटा भी आपको पता लग गया। तो हमारे पास क्या हो जाएगी, I is equal to J A cos theta, और ये थीटा भी हम यहाँ पे माप पाएंगे। क्षेत्रफल सदिश का घटक रहता है, वो क्षेत्रफल सदिश का घटक होता है, क्षेत्रफल का घटक नहीं ले सकते आप। क्षेत्रफल सदिश क्षेत्रफल के लंबवत बाहर की तरफ होता, अंदर नहीं हो सकता, ये दिशा इधर नहीं हो सकती, ये बाहर की तरफ होती है, समझे आप। अब सुनो, अब सुनो, मान लो हमारे पास वायर ऐसा ही होता, ये धारा बह रही है आई, और ये ही क्षेत्रफल सदिश है, तो क्षेत्रफल सदिश और धारा के बीच कोण कितने का हो गया, जीरो डिग्री का। यहां पे क्या हो जाएगा, I is equal to J A और कॉस जीरो, कॉस जीरो तो वन होता है, I is equal to J into A हो जाएगा। तो जब हम ये वाली बात लिखते हैं, क्या आंकिक मान निकालते हैं, तो हम I is equal to J upon A लेते हैं। तो सामान्यता, सामान्य अवस्था में जो धारा की दिशा होती है वो ही क्षेत्रफल सदिश की दिशा होती है। सामान्य वाली बात कर रहे हैं हम इसमें। तो धारा घनत्व की बात करेंगे तो धारा घनत्व हमेशा क्षेत्रफल सदिश की दिशा में होता है, परंतु यदि क्षेत्रफल ऐसा हो, इंक्लाइंड मैनर में हो, नत समतल टाइप का हो, तो जो धारा घनत्व की दिशा होती है क्षेत्रफल सदिश के उस घटक के लिए लिए ली जाती है जो कि धारा की दिशा में होता है। मतलब हम यहाँ साइन थीटा नहीं ले सकते, हम यहाँ पे ए कॉस थीटा ले सकते हैं। ये हमने क्षेत्रफल सदिश को वियोजित किया है दो घटकों में, और आप लोग ये जानते हैं कि कॉस थीटा और साइन थीटा एक दूसरे के लंब कोणीय घटक होते हैं, परपेंडिकुलर कंपोनेंट होते हैं, आर्थोगोनल कंपोनेंट होते हैं। तो ये क्षेत्रफल सदिश और उसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात। तो अब आप आसानी से ये बात समझ लेंगे कि ये एक सदिश राशि है, समझे? क्योंकि ये ये क्या प्रॉब्लम है इसमें, जैसे हमने लिखा था ना कि J is equal to I upon A सदिश। यार किसी सदिश को किसी अदिश से भाग देते हैं तो सदिश ही आता है, इसलिए ये J सदिश है। हाँ, किसी सदिश को किसी संख्या से अदिश से गुणा करें, अदिश का मतलब क्या होता है? अदिश का मतलब तो परिमाण होता है। यस, अदिश का मतलब परिमाण होता है, तो परिमाण से गुणा करेंगे तो सदिश ही आता है। मतलब हमारे पास यदि कोई ए वेक्टर है, इसे 10 का गुणा कर दो तो भी ये वेक्टर ही रहेगा, ए वेक्टर को 10 से भाग कर दो तो भी ये वेक्टर ही होगा, और 10 बटे ए वेक्टर कर दो तो भी ये सदिश ही होगा। तो ये मान लो ये ऐसी कुछ कंडीशन है, इसलिए जो धारा घनत्व होता है वो एक सदिश राशि होता है। चलिए बच्चों, एक बहुत मज़ेदार और सिंपल सा छोटा सा टॉपिक था। अब हम dhara viddyut में एक इसे मिटा देते हैं, अपन धारा घनत्व पढ़ ही चुके हैं। अब हम बात करते हैं ओम के नियम की। ओम ने एक बहुत अच्छा नियम दिया और ओम के नियम से ही कहीं ना कहीं हम प्रतिरोध के बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। तो ये ओम का ही नियम है। अच्छा, एक बात बताओ, एक सिंपल सा एग्जाम्पल बताओ, ये मत बोलना कि सर बीच में आप क्या पढ़ाने लगे, आप शरबत बना रहे हो, गर्मी के दिन है तो आप शरबत बना रहे हो, शरबत बना रहे हो तो पानी में जितनी शक्कर डालोगे शरबत उतना मीठा होगा, कम शक्कर डालोगे तो शरबत कम मीठा होगा, ज़्यादा शक्कर डालोगे तो शरबत ज़्यादा मीठा होगा। यार जब किसी चालक के सिरों पर विद्युत क्षेत्र आरोपित किया जाता है, इसे हम विभवांतर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? विभवांतर। जब किसी चालक के दोनों सिरों पर विभवांतर आरोपित किया जाता है, हमारे पास एक चालक ये है और हमने विभवांतर आरोपित कर दिया, अब इधर प्लस इधर माइनस है, या कुंजी कुंजी को तो चालू ही कर दिया।
मान लो कि यदि ये था पांच वोल्ट, तो इसमें आई वन धारा, आई धारा प्रवाहित हुई। जब हमने पांच वोल्ट विभवांतर लगाया था, छोटा सेल लगाया था, कम धारा बहेगी। अब हमने क्या कर दिया, पांच वोल्ट की जगह यदि हम दस वोल्ट की बैटरी लगा दें, दुगना कर दिया, तो पता है अब इस केस में, इस केस में धारा भी दुगनी हो जाएगी। सिंपल सी बात यह है कि आप चालक के सिरों पर विभवांतर बढ़ाओगे तो चालक में प्रवाहित होने वाली धारा का मान भी बढ़ेगा और उसी अनुपात में बढ़-, बढ़-, बढ़ेगा। तो ओम ने क्या बोला? ओम ने ये ही बोला है कि किसी चालक के, किसी चालक के दोनों के मध्य आरोपित विभवांतर, विभवांतर उस चालक में, उस चालक में प्रवाहित धारा के, धारा के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है। लो, ज्यादा विभवांतर लगाएंगे तो ज्यादा धारा बहेगी, कम विभवांतर लगाएंगे तो कम धारा बहेगी। आप ओम का नियम ये लिख दोगे तो आपको वो कॉपी जांचने वाले जो सर हैं वो जीरो नंबर दे देंगे। तो अब आप प्रश्न करो कि सर आप गलत क्यों पढ़ा रहे हो? नहीं, ये तो गलत नहीं है, परंतु कुछ स्थितियां होती हैं, उन स्थितियों पर ही ओम का नियम वैलिड है। बाकी यदि वो स्थितियां नहीं हैं तो ओम का नियम नहीं लगेगा। कब? यदि समस्त भौतिक अवस्थाएं, भौतिक अवस्थाएं, अवस्थाएं अप-, नियत हो, अपरिवर्तित रहें, नियत हो। यदि नो एनी फिजिकल चेंज, मतलब potential across the conductor is directly proportional to the flow of charge if physical conditions remain unchanged, यानी भौतिक अवस्थाएं अपरिवर्तित रहें तो। यस, भौतिक अवस्थाएं क्या-क्या होती हैं ये बात भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं। ताप हो सकता है, क्षेत्रफल हो सकता है, है ना, लंबाई हो सकती है, आयतन हो सकता है। ये सब नियत रहनी चाहिए तो ही ओम का नियम सही है। बाकी हमें समझ में आता है कि जितना ज्यादा विभव लगाएंगे उतनी ज्यादा धारा बहेगी। अब, अब एक और प्रश्न, ये है ओम का नियम, V is directly proportional to I। I छोटी या बड़ी कोई सी भी लिख सकते हैं बच्चों। अच्छा, V को हमें डेल V लिखना चाहिए कि चालक के एक सिरे पर V1 है और ये V2 है, डेल V, तो डेल V में की जगह अपन भी लिख सकते हैं, क्योंकि V2 में से V1 या V1 में से V2 घटाएंगे तो कुछ तो मान आएगा। हमने विभव लिखा और V लिख रहे हैं, डेल लगा देना चाहिए, परंतु 90% केसेस में विभव V ही लिखा रहता है, क्योंकि V2 माइनस V1 में भी कुछ V आएगा, परंतु हम यहाँ पे तो लिख दे रहे हैं, इसे हम विभवांतर बोल रहे हैं। डेल का, डेल की पूंछ नहीं लगा रहे हैं अपन इसमें, हमेशा के लिए अपन V लिख रहे हैं, वो डेल V है, विभवांतर ही है, V समानुपाती है I। अब प्रश्न फिर ये उठता है बच्चों कि V I के समानुपाती क्यों है, V और I इक्वल क्यों नहीं है। प्रश्न तो ये है कि ओम ने ये क्यों नहीं बोला, ओम ने ये क्यों नहीं बोला कि V is equal to I, क्योंकि जितना विभवांतर आरोपित होगा उतनी ही धारा बहनी चाहिए, तो V और I बराबर होनी चाहिए। और किसी जो बच्चे अच्छे पढ़ने वाले हैं उनके दिमाग में होगा law of conservation of energy, law of conservation of charge, ये सब बातें उनके दिमाग में उठ रही होंगी। तो इक्वल क्यों नहीं बोला, तो इक्वल क्यों नहीं बोला ये बात आप जानते हो, पर आपको पता नहीं है कि आप जानते हो। वो कस्तूरी मृग होता है ना, कस्तूरी मृग, उसकी नाभि में होती है कस्तूरी, और उसे पता नहीं रहता कि कहाँ है, और वो उस खुशबू की तलाश में भागता रहता है, दौड़ता रहता है कि ये खुशबू आ कहाँ से रही है, उसके अंदर है। ऐसे ही आप भी जानते हो। आपको पता है कि जब किसी चालक में इलेक्ट्रॉन चलते हैं, इलेक्ट्रॉन प्लस की तरफ चलते हैं, माइनस से ये इलेक्ट्रॉन चल रहा है, तो बहुत से धनायन होते हैं ना, उनसे टक्कर करते हुए चलते हैं इलेक्ट्रॉन। इसे हम रिलैक्सेशन टाइम बोलते हैं, श्रांति काल बोलते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन पूरी तेजी से नहीं चल पाते, टक्करें होती। तुम में कितनी एनर्जी हो, तुम भीड़ में यदि भागोगे तो लोगों से टक्कर होंगी, एनर्जी लॉस होगा कि नहीं। और बच्चों जो एनर्जी लॉस होता है ना, जो इसकी वजह से धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न होता है, ये टक्करें क्या करती हैं? ये टक्करें धारा, इलेक्ट्रॉन चलने को तो धारा बोलते हैं, धारा के मार्ग में, मार्ग में अवरोध उत्पन्न करती हैं, अवरोध उत्पन्न करती हैं।
ये टक्करें धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करती हैं। यदि ये टक्कर नहीं हो रही होती तो इलेक्ट्रॉन फुल स्पीड से चल पाता, कहीं भीड़ नहीं हो तो आप दौड़ोगे तो जितनी दम है उतनी दम से आप दौड़ते चले जाओगे, परंतु इन टक्करों के कारण अवरोध आता है और इसी अवरोध को, इसी अवरोध को हम प्रतिरोध कहते हैं, प्रतिरोध, और इसे हम कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। तो यदि इन दोनों को बराबर करना है तो V is equal to हो जाएगा आर आई। ये प्रतिरोध है, ये इनका अवरोध है, ये टक्करों के कारण इलेक्ट्रॉन को पूरी एनर्जी से नहीं चलने देने के कारण धारा के मार्ग में रुकावट है और ये है इंपॉर्टेंट है। तो V is equal to R I, तो R is equal to हम क्या लिख सकते हैं, V upon I। ये R का फार्मूला हो गया कि धारा के सिरों पर लगाए गए विभवांतर और उसमें प्रवाहित धारा के अनुपात को प्रतिरोध कहते हैं। ये प्रतिरोध की परिभाषा आपको ज्यादा काम की है, परंतु ये बात यदि हम करते हैं चालक के, चालक के सिरों पर, सिरों पर आरोपित, आरोपित विभवांतर, विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित धारा के अनुपात को, धारा के अनुपात को प्रतिरोध कहते हैं। ये बात हो गई प्रतिरोध की। ये उसकी फिजिकल भौतिक अवस्था में परिभाषा है कि कितना आपने लगाया उस पे विभवांतर और फिर उसके कारण कितनी धारा बही, तो कमी जो आएगी वो ही प्रतिरोध के बराबर आएगी। इसलिए हम V और I के अनुपात को the ratio between potential difference across the conductor to the flow of steady current known as resistance. Yes, ये English में है, अंग्रेज लोग इसे बोलते हैं, तो ये तो नहीं होगा, यहाँ पे तो आर आई होने वाला है। तो बच्चों ये वाली बात आपको समझ में आ गई है। अब, अब सुनो जरा काम की बात सुनो कि इस प्रतिरोध को कैसे निकालेंगे, कैसे, हाँ हम ग्राफ से भी इसे निकाल सकते हैं। सुनना जरा, वो काम की बात है इसलिए अच्छे से सुनना है, सुनना ही है आपको। सुनिए, तो भौतिक अवस्थाएं लिखी रहने देते हैं।
अब आपको पता है V और I समानुपाती हैं। जब हम V और I के बीच में ग्राफ खींचें, ये विभव हो गया, विभवांतर, और ये धारा हो गई, इस तरफ V है। चूंकि V is directly proportional to I, ये ओम का नियम है। अभी हम प्रतिरोध की इकाइयों की भी बात करने वाले हैं, रुक जाओ, पहले ज्यादा काम की बात समझो। जब दो चीजें समानुपाती होती हैं तो उनके बीच जो ग्राफ आता है ये ओरिजिन है, एक सीधी रेखा आता है। ये है V और I के बीच का ग्राफ, थोड़ा छोटा बना देते हैं। V और I के बीच का ग्राफ, किसी भी ग्राफ का स्लोप, ढाल, x अक्ष के धनात्मक दिशा में उस ग्राफ द्वारा बनाए हुए कोण को माना जाता है। मतलब ये वाला कोण है थीटा, थीटा को क्या बोलते हैं? ढाल, स्लोप बोलते हैं। ये स्लोप बहुत मायने रखता है कि इसका, फिर से हम बताएं कि ये स्लोप हमेशा हमेशा x अक्ष की धनात्मक दिशा से और ग्राफ के बीच के कोण के से माना जाता है। समझ गए, समझ गए आप? फिर से बताते हैं। ये x अक्ष की धनात्मक दिशा और ग्राफ के बीच का जो कोण आता है उसे हम बोलते हैं ढाल, स्लोप बोलते हैं। और पता है ये स्लोप निकालना, स्लोप निकालना है तो यहां से यहां तक एक इस पे लंब डाल दो, ये वाली चीज हो गई आई, और यहां से यहां तक निकाल दो, ये विभवांतर भी हो गया, मान लेते हैं। स्लोप निकालेंगे तो क्या होगा, लंब बटे त्रिज्या, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होती है कि नहीं? और इस कोण को, स्लोप को हम जनरली टेन थीटा मान लेते हैं। यस, कोण छोटा है तो उसे टेन थीटा लिख देते हैं, बड़ा भी हो तो यार मालूम है आपको एक फार्मूला है कि कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। वैसे हम हमेशा इसे टेन थीटा लेते हैं, परंतु कोण से भी ले सकते हैं। तो ढाल, और ढाल क्या हो गया, थीटा बराबर चाप कितना हो गया, यहां से यहां तक की दूरी भी हो गई भी, और त्रिज्या कितनी हो गई आई। अरे यार बी अपन आई तो आर है, स्लोप ढाल, और इसी को अपन टेन थीटा भी लिख दें तो मतलब क्या हुआ? बहुत मतलब पूछते हो यार, बहुत मतलबी आदमी हो तुम। नहीं, आपको बनना चाहिए यहाँ पे मतलब ही एक एक चीज समझ में आनी चाहिए। तो ये तो प्रतिरोध हो गया, मतलब वी आई ग्राफ का ढाल प्रतिरोध दर्शाता है, प्रतिरोध दर्शाता है।
तो आप आसानी से प्रतिरोध निकाल पाओगे। सुनो सुनो, ये थीटा बड़ा होगा, थीटा बड़ा होगा तो देखो यहां पे क्या आया हमारे पास। यदि थीटा बड़ा हो गया तो किसी भी हालत में ढाल भी बड़ा हो जाएगा। देखो हम दूसरे कलर से बनाते हैं, ये ऐसा ग्राफ होता तो ये थीटा वन है, ढाल ज्यादा है, दिख रहा है ये थीटा कम है, ये ढाल ज्यादा है, तो सीधी सी बात है कि ढाल बढ़ेगा तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, प्रतिरोध भी बढ़ेगा। अरे यार एक क्वेश्चन आता है, ऐसे ग्राफ दे देते हैं, वो कहते हैं किसमें प्रतिरोध ज्यादा है, तो एक सेकंड में देख लेना, जिसका ये स्लोप, ये कोण ज्यादा है उसका प्रतिरोध भी ज्यादा है। पता आप यहां से भी एंगल लोगे तो भी थीटा ही मिलने वाला है, ये यहां से इसका एंगल लोगे तो थीटा वन ही मिलने वाला है। तो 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 विभव और धारा के बीच आप खींचो, स्लोप निकाल लो, थीटा टेन थीटा से निकाल लो, और ये स्लोप, ये ढाल, ये ही तो प्रतिरोध होता है। तो स्लोप बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा। उसे उसे थ्योरेटिकली समझो। देखो ये ऐसा ऊपर हो गया तो विभव ज्यादा हो रहा है, धारा कम हो रही है। देखो यहाँ पे तो जैसे जैसे ऊपर जाता जाएगा विभव का मान ज्यादा होता जाएगा, धारा का मान कम होता जाएगा, और ये जैसे जैसे इधर होता जाएगा विभव कम है और धारा ज्यादा है। अलग अलग हमारे चालक होते हैं, सबका प्रतिरोध अलग अलग होता है। प्रतिरोध उस चालक की अपनी प्रवृत्ति होती है, अपना गुण होता है। हर चालक का प्रतिरोध बराबर नहीं होता है। किसी चालक में यदि कम विभवांतर लगाएं तो ज़्यादा धारा बह सकती है। हम बताएं आपको, सिल्वर, चांदी, एल्युमिनियम, कॉपर कम प्रतिरोध से ज़्यादा धारा बह सकती है। इनमें आपके घरों में वैद्युत परिपथ हैं, तो जो इलेक्ट्रिक लाइन है, आपके सर्किट है, उसमें इन्हीं तीनों धातु में से किसी को उपयोग किया जाता है। परंतु यदि हम लोहा ले लें तो लोहा में विभवांतर भले ही सिल्वर के बराबर लगाया है, परंतु धारा सिल्वर यानी चांदी से उसमें कम बहती है। तो प्रतिरोध किसी भी चालक का अपना गुण होता है, किसी भी चालक का अपना गुण होता है। और पता है एक और बात, अभी हम जरा इसकी बात तो करेंगे, प्रतिरोध की बात तो हमें करना है। और हमने बोला है कि हम यहाँ पे प्रतिरोध यदि आप लोगों को समझा रहे हैं तो परिचय प्राप्त करेंगे, इसके तो और वीडियो चलने वाले हैं। परंतु अभी पहले एक बात तो हम ये समझ लें कि आर की इकाई क्या होती है। इसकी इकाई होती है ओम।
ऐसे लिखते हैं बच्चों, जो ओम नहीं तो बताया था ओम, और ऐसे बनाते हैं इसे। प्रतिरोध की इकाई ओम होती है। प्रतिरोध का मतलब, प्रतिरोध का मतलब रुकावट होता है। तो पता है ओम को परिभाषित कर दें इससे, ohm one ohm is equal to one volt बटे वन एम्पियर। एक वोल्ट का विभवांतर एक एम्पियर धारा प्रवाहित करे किसी चालक तार में तो उसका प्रतिरोध एक ओम होता है। फिर से सुन लो आप, यदि किसी चालक में एक वोल्ट का विभवांतर लगाया जाए और उसमें एक एम्पियर ही धारा प्रवाहित हो तो उसका प्रतिरोध एक ओम होता है। तो ओम की भी परिभाषा आपने कर ली है। पता है जो चालक होते हैं कई बार <clears throat> धात्विक चालक भी और वैद्युत अपघट्य द्रवीय चालक होते हैं ना, ये सब ओम के नियम का पालन करते हैं। इसे हम मिटा देते हैं, फिर हम और बात करते हैं। ये मिटाएं क्योंकि बातें तो एक से बढ़ के एक हैं। ओम ने चीज ही ऐसी दी है यार जिसके बारे में हमें समझना ही पड़ेगा, जिसके बारे में हमें पूरी जानकारी लेना ही पड़ेगा। और हंसते हंसते खेलते खेलते बिल्कुल रिलैक्स मोड में हमें ये जानकारी देना है। तो सुनिए, समझिए कि जो परिपथ, जो परिपथ ओम के नियम का, ओम के नियम का पालन करते हैं उन्हें ओहमीय, ओहमीय, ओहमीय ऐसे लिख देना, ऐसे ही लिख देते हैं, ओहमीय परिपथ कहा जाता है। जो भी, जो भी ओम के नियम का पालन करते हैं उसे ओहमिक, English में ऐसे लिखते हैं O H M I C, known as ohmic circuit, ohmic, ओहमीय परिपथ। हम ओहमिक ऐसे भी लिख सकते हैं ना, ऐसे भी लिख सकते हैं, ओहमिक ये भी लिख सकते हैं, देख लेना उसे, यहाँ पे हलंत लगा देते हैं। और जो ओम के नियम का पालन नहीं करते, जो ओम के नियम का, ओम के नियम का बिल्कुल नियम का पालन नहीं करते, नहीं करते उन्हें, उन्हें अन ओहमीय, परिपथ कहा जाता है। कौन नहीं करता, हम बताते हैं आपको। अर्धचालक, आंसर है अर्धचालक, सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर नहीं करते ओम के नियम का पालन, परंतु यहां पे सभी चालक करते हैं, सभी चालक करते हैं और विद्युत अपघट्य भी करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट भी करते हैं, विद्युत अपघट्य यानी ठोस चालक और द्रवीय चालक दोनों करते हैं, विद्युत अपघट्य, ये भी ओम के नियम का पालन करते हैं। अब यहाँ पे हमें ओम के नियम की सीमाएं पढ़नी है, परंतु अभी नहीं पढ़ेंगे क्योंकि सीमाएं पढ़ने से पहले हमें थोड़ी सी प्रतिरोध की बात और पता हो जानी चाहिए। तो हम ओम के नियम का निगमन करेंगे, निकालेंगे ओम का नियम, हम ज्ञात करेंगे कि कैसे प्राप्त होता है ओम का नियम, वो निकालना है हमें। परंतु थोड़ी सी बात यार बच्चों प्रतिरोध की कर लो, फिर हम बहुत अच्छे तरीके से ओम का नियम निगमन करेंगे, प्रतिरोध का सूत्र निकालेंगे, मजा आने वाला है, बिल्कुल मजा आने वाला है। तो ये दोनों चीजें तो लिख ली, अभी हम ओम के नियम की सीमाएं नहीं पढ़ रहे हैं। अभी हम यहाँ पे प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक पढ़ रहे हैं। अभी हम इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, इन सब कारकों को बहुत डिटेल से किया जाएगा आगे वाले लेक्चर्स में। अभी आप जरा समझो, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले करने वाले कारक, और इन सबको हम सिद्ध करेंगे, इन सबको प्रूव भी करेंगे, परंतु आज कौन-कौन से प्रभावित होता है सीधा समझ रहे हैं। नंबर पहला जो कारक है वो है ताप। ताप बढ़ाने से गतिज ऊर्जा बढ़ती है, और यदि इलेक्ट्रॉन तेज चलेंगे तो धारा का मान भी तेज होना चाहिए, प्रतिरोध कम हो जाना चाहिए ताप बढ़ाने से, है ना? ऐसे ही लगता है ना, क्योंकि ताप एकमात्र काम करता है, लिख लो ये बात, गतिज ऊर्जा बढ़ा देता है। और जब गतिज ऊर्जा बढ़ा देता है इसका मतलब है कि धारा भी बढ़ जानी चाहिए, पर ऐसा होता नहीं है बच्चों। हम यहां पे ताप वृद्धि के साथ साथ धात्विक, धात्विक चालकों का, चालकों का प्रतिरोध भी बढ़ता है। अरे यार ये तो उल्टी बात हो गई, परंतु उल्टी बात से पहले एक और, एक और बात, ताप वृद्धि के साथ विद्युत अपघटय की भी बात कर लें। विद्युत अपघटय का प्रतिरोध कम होता है, ये भी टेंशन वाली बात हो गई। मतलब धात्विक चालक, हमारा सबसे ज्यादा पाला Physics में धात्विक चालकों से बढ़ पड़ता है, तो ताप यदि बढ़ेगा तो उनका प्रतिरोध भी बढ़ेगा। और वैद्युत अपघट्य जो होते हैं, जिन्हें केमिस्ट्री में आपको पढ़ना होता है, इनका यदि ताप बढ़ेगा तो बच्चों प्रतिरोध कम हो जाएगा। चलो समझते हैं यार ये उल्टी बात कैसे हो गई। फिर से, फिर से ताप क्या करता है, गतिज ऊर्जा बढ़ाता है। तो देखो ये है आपका वो चालक, ये है आपका चालक, और यहां पे पॉजिटिव आयंस होते हैं, ऐसे भर देते हैं। जब इलेक्ट्रॉन चलेगा तो इससे टक्कर करेगा, फिर इससे करेगा, फिर इससे करेगा, फिर इससे करेगा, फिर चलेगा। तो ताप बढ़ाएंगे तो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। तो ताप बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। और ये टाउ हम बोल रहे हैं क्या, ताप बढ़ाने पर, बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा बढ़ेगी, बिल्कुल कोई शक है ही नहीं, गतिज ऊर्जा बढ़ेगी। यार गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो ये टकराएंगे भी तो ज्यादा, तो टक्करों की संख्या भी बढ़ेगी, तो टक्करों की, टक्करों की संख्या भी बढ़ेगी, संख्या भी बढ़ेगी। तो ताप बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा बढ़ेगी, तो टक्करों की संख्या, तुम दौड़ लगा दो यार भीड़ में, तेजी से टकराओगे चमक जाएंगे तारे आंखों में, उतनी तेज नहीं चल पाओगे, टक्कर बढ़ जाएंगी ना तो प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा, श्रांति काल कम हो जाएगा। जिस समय वो रिलैक्स था ना, जो ये टाइम कम हो जाएगा, जल्दी टकराएगा, ज्यादा एनर्जी लॉस होगी, टक्करें बढ़ेंगी तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, टक्करों की संख्या बढ़ेगी। और हमने क्या बोला यहाँ पे, टक्करें बढ़ेंगी, बढ़ेंगी तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, प्रतिरोध बढ़ जाएगा। समझ में आ रहा है ना? बिल्कुल आ रहा है। नहीं आ रहा तो तुम भीड़ में दौड़ के देख लेना यार, पूरी ताकत से दौड़ना, टकरा के भड़ से गिर जाओगे, फिर उठ के दौड़ोगे, फिर टकराओगे, फिर गिरोगे, धीरे धीरे भागोगे तो भाग पाओगे, थोड़ा थोड़ा टक्कर करके। इसलिए ताप वृद्धि के साथ धात्विक चालकों का प्रतिरोध भी बढ़ जाता है, ये बात आपने समझ ली है। अब अब हम यहाँ पे इसकी बात करें, विद्युत अपघट्य का क्यों होता है? अच्छा, विद्युत अपघट्य और धात्विक चालकों में अंतर क्या है? धात्विक चालक में केवल इलेक्ट्रॉन आवेश वाहक होते हैं, अकेले इलेक्ट्रॉन चलते हैं, और विद्युत अपघट्य में आयन चलते हैं, धन और ऋण आयन। विद्युत अपघट्य ऐसा होता है, यहाँ पे चलते हैं धन और ऋण आयन दोनों। अच्छा, एक धन बनाओ तो एक को ऋण बनाना चाहिए ना सर, यस, ये ऋण आयन, ये चलते हैं, यहाँ पे आप धन लगा दो, यहाँ पे आप ऋण लगा दो, तो ये इधर चलेगा, ये इधर चलेगा, इनकी गतिज ऊर्जा बढ़ेगी, इनकी गतिज ऊर्जा बढ़ेगी। और पता है, ताप बढ़ाएंगे तो इसकी श्यानता कम हो जाएगी। ताप बढ़ाने से द्रव दूर के अणु दूर दूर हो जाते हैं, श्यानता कम हो जाएगी, गाढ़ापन कम हो जाएगा। और श्यानता का मतलब क्या होता है? घर्षण। द्रव की सतहों के मध्य लगने वाले घर्षण को ही श्यानता बोलते हैं। ताप बढ़ाने पर श्यानता कम हो जाएगी, यानी घर्षण कम हो जाएगा, आसानी से आयन चल पाएंगे। इसलिए जो विद्युत अपघट्य हैं उनका, यस, वही जो तुम पढ़ रहे हो, प्रतिरोध कम हो जाता है। ये पहला कारक हमने पढ़ा। चलो दूसरी बात करते हैं, नंबर टू, सेकंड बात करते हैं चालक की लंबाई। चालक की लंबाई, यस, चालक की लंबाई। यार ज्यादा लंबा रास्ता हो भीड़ वाला तो आपको ज्यादा देर लगेगी ना निकलने में, भीड़ वाला रास्ता कम हो तो आसानी से कम निकल जाते हो। मतलब आर समानुपाती है एल के, चालक की लंबाई एल मान ले रहे हैं, तो चालक की लंबाई जितनी बढ़ेगी उतना ही प्रतिरोध भी बढ़ेगा। तो प्रतिरोध चालक के लंबाई के समानुपाती होता है। यस, प्रतिरोध चालक की लंबाई के लंबाई के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है, यही लिख रहे हैं। इसे इक्वेशन नंबर आप एक मान लो, इसकी अपन जरूरत है, आगे बहुत इंपॉर्टेंट चीज अपन लेके आएंगे। चलो चलो दूसरी चीज पढ़ते हैं। तो लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोध बढ़ेगा, चालक जितना लंबा होगा प्रतिरोध उतना ज्यादा होगा। तीसरा नंबर, तीसरे नंबर की बात करते हैं, चालक के अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। चलो भैया ए मान लेते हैं।
जिस रोड पे आप भाग रहे थे भीड़ वाले पे, वो रोड चौड़ा कर दें तो भीड़ का घनत्व तो कम हो जाएगा, आप आसानी से दौड़ पाओगे ना। यस, समझ गए आप, आप आसानी से दौड़ पाओगे। तो पता है प्रतिरोध R is inversely proportional to A, व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब यहां पे हम लिखेंगे प्रतिरोध चालक के, चालक के अनुप्रस्थ काट के, यस, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का, क्षेत्रफल का व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये इसे इक्वेशन नंबर अपन बोल देते हैं दो। अभी हमने इतनी बातें की हैं, अभी हम प्रतिरोध की बात और करेंगे, परंतु तीन फैक्टर हैं जो हमारे प्रतिरोध को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करते हैं। तो पता है अब हम क्या ले लें, हम समीकरण एक बा दो ले लें। अब आप, अब आप शांति से बैठ जाइए, शांति काल रखिए, क्योंकि आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात पता लगने वाली है। एक और दो मतलब आर ही एल के समानुपाती है, आर ही ए के व्युत्क्रमानुपाती है। तो अपन एक और दो से लिख सकते हैं ना, आर समानुपाती है एल अपान ए के। आर से ये, ये दोनों को एक साथ लिख दिया, लिख सकते हैं ना। बराबर करने के लिए एक नियतांक का गुणा करते हैं, R is equal to rho L upon A, इसे रो बोलते हैं इसको। और पता है इस रो को क्या बोलते हैं, इस रो को बोलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध। इसका एक और नाम है, स्पेशल नाम है। विशिष्ट प्रतिरोध को एक और शब्द में यूज किया जाता है, प्रतिरोधकता। यस, ये स्पेशल चीज है, विशिष्ट है। तो अब हम विशिष्ट प्रतिरोध निकालें, रो निकालेंगे तो ए और एल, इसी से यूज किया, rho is equal to R A upon L हो जाएगा। और प्रतिरोध की इकाई आपको पता है ना कि ओम होती है। यस, ओम होती है प्रतिरोध की इकाई। तो अब आप देखिए, A is equal to one unit, unit इकाई, और एल भी हम वन यूनिट ले लें, ये दोनों वन वन यूनिट ले ली तो ए भी वन एल भी वन, तो आर इज इक्वल टू हो जाएगा, रो इज इक्वल टू हो जाएगा आर। कब?
जब अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी एक इकाई हो और उसकी लंबाई भी एक इकाई। यार दोनों एक एक यूनिट लेने का मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आयतन एक यूनिट, एक इकाई। तो जब आयतन एक इकाई होता है तो प्रतिरोधकता प्रतिरोध के बराबर होती है। तो प्रति एकांक आयतन के चालक का प्रतिरोध ही प्रतिरोधकता कहलाती है। एकांक हुआ ना तभी प्रतिरोध के बराबर हुआ ना, ये भी एक माना, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी एक माना, टू डी, लंबाई भी एक मानी, वन डी, थ्री डी हो गए ना। ये दोनों मिलके आयतन बनाते हैं कि नहीं? एरिया और लेंथ मिलके आयतन बनाते हैं कि नहीं? तो इसकी, इसकी परिभाषा चालक के, चालक के प्रति एकांक आयतन, आयतन का प्रतिरोध ही प्रतिरोधकता कहलाती है। प्रतिरोधी प्रतिरोधकता होती है, परंतु कब? जब उस चालक का आयतन एकांक हो, जब उस चालक का एक यूनिट आयतन हो तो उसके प्रतिरोध को ही प्रतिरोधकता कहते हैं। और ये बात आपको निश्चित समझ में आई होगी। आप इसे पॉज करके नोट कर लो जरा जल्दी से, और फिर अभी हम इसकी बात और करते हैं। इसे मिटा दें? यस, मिटा देते हैं। ये हमने मिटा दिया क्योंकि थोड़ी सी काम की बातें तो और ही करनी है यार। एक भी बात ऐसी नहीं हो सकती जो आप आगे उपयोग में नहीं लाओगे। ये समझोगे तो जग जीतोगे। समझ गए? हम्म। तो देखिए हमारे पास प्रतिरोधकता, हम बात काय की कर रहे हैं? प्रतिरोधकता की बात कर रहे हैं। प्रतिरोधकता, और ये क्या हो गई? रो। तो रो इज इक्वल टू हमने क्या लिखा था? R A upon L. Rho की आर की यूनिट है ओम। ऐसे बनाते हैं ना उल्टा कोबरा, कोबरा सांप नहीं होता कोबरा, उल्टा होता है ये। ए की क्या हो गई? मीटर स्क्वायर। एल की क्या हो गई? मीटर से मीटर कैंसिल, ये हो जाएगी ओम मीटर, ये हो जाएगी ओम मीटर। तो इसकी इकाई हो गई ओम मीटर। एकांक आयतन के प्रतिरोध की इकाई हो गई ओम मीटर। तो काम की बात है बच्चों, अब सुनो, हमें प्रतिरोध बहुत पढ़ना है आगे, अभी तो कुछ किया ही नहीं है। ओम के नियम का निगमन भी करना है, वो भी हम करेंगे। अभी तो आप ये सुनो जरा, प्रतिरोध का मतलब क्या होता है? रुकावट। प्रतिरोध का मतलब रुकावट होता है, यानी प्रतिरोध। प्रतिरोध मतलब क्या होता है? आर। आर का मतलब होता है रुकावट।
तो बच्चों ये आर का व्युत्क्रम, आर का उल्टा कर दो, चलावट, नया शब्द है, हिंदी भाषा में नहीं मिलता। आर का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? चलावट। ये शब्द आपको मिलेगा नहीं वर्णमाला में, परंतु चलावट का मतलब आप समझ रहे हो, हमें मालूम है। प्रतिरोध रोकता है तो इसका व्युत्क्रम चलाएगा, उल्टा तो यही होता है, है ना। रात काली होती है तो उसका व्युत्क्रम दिन चमकीला होता है। तो आर का व्युत्क्रम चलावट, इसे बोलते हैं विद्युत चालकता। विद्युत चालकता, प्रतिरोध का व्युत्क्रम विद्युत चालकता होता है, चलावट बोलते हैं इसे। तो पता है चालकता, तो चालकता बराबर क्या हो गई? चालकता बराबर हो गई एक बटे प्रतिरोध, वन अपान आर, और इसकी इकाई पता क्या हो जाएगी? वन अपान ओम। चालकता की इकाई प्रतिरोध की इकाई के व्युत्क्रम हो जाएगी वन अपान ओम, और इसे ऊपर ले आओ तो क्या हो जाएगा? ओम इनवर्स। और ओम इनवर्स को एक और चीज बोलते हैं, इसे हम ऐसे लिख देते हैं, ये लो, क्या बात है यार, इसका साइन उल्टा कर दो, ओम इनवर्स था तो इसे उल्टा ही बना दो। और पता बोलते क्या हैं इसे, अपन बोलते हैं म्यो। स्पेलिंग देखो ओ एच एम, और म्यो की स्पेलिंग क्या है? एम एच ओ, इसकी स्पेलिंग है एम एच ओ, उल्टा। और तुम्हें ज़्यादा उपयोग में जो चीज़ लेके आनी है उसे हम बोल सकते हैं कैपिटल एस, और इसे सीमेंस बोलते हैं, कुछ लोग साइमन भी बोलते हैं। तो साइमन वापस जाओ, ये अंग्रेजों के समय नारा लगा था, परंतु इसे सीमेंस बोलते हैं, कैपिटल एस से प्रदर्शित करते हैं इसे। तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये सीमेंस हो गई, म्यो हो गई और ओम इनवर्स हो गई, एक ही बात है, म्यो भी वही है। हम ये वाली इकाई सबसे ज़्यादा उपयोग में लेके आने वाले हैं। और अब, अब हमने प्रतिरोध का को ये बोला था, तो पता है अब विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होगा? हम, हम तो प्रतिरोधकता की बात कर रहे हैं, तो पता है विशिष्ट, विशिष्ट है, स्पेसिफिक है, विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम विशिष्ट चालकता कहलाता है। विशिष्ट चालकता इसे अपन सिग्मा से प्रदर्शित कर दें। अलग अलग जगह पे अलग अलग सिंबल यूज किए हैं बच्चों, इसलिए टेंशन मेंशन नहीं करने का। ओके, वो कहता है ना अपना कोई हीरो कि टेंशन नहीं लेने का, टेंशन केवल नहीं देने का। ओके ठीक है। तो विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम विशिष्ट चालकता कहलाता है। कहलाता भी तो लिख दो, कहलाता है। Inverse of specific resistance is known as specific conductivity, conductance, specific conductance. तो सिग्मा बराबर क्या हो जाएगा? सिग्मा बराबर हो जाएगा वन अपान रो। और अब इसकी इकाई निकाल लो, वन अपान ये क्या थी, ओम मीटर, तो अपन क्या लिखेंगे, ohm inverse per metre. Ohm inverse को म्हो पर मीटर बोलेंगे और म्हो को अपन सीमेंस पर मीटर, म्हो को ही सीमेंस कहते हैं, सीमेंस पर मीटर इसकी इकाई हो जाएगी। अच्छा एक बात बताएं कि प्रतिरोध को बुरा मत समझना, प्रतिरोध कई बार हमारी बड़ी हेल्प भी करता है, बहुत हेल्प करता है कई बार प्रतिरोध। तो विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम विशिष्ट चालकता होती है, यह है विशिष्ट चालकता, इसकी इकाई ओम मीटर है, तो ओम इनवर्स और मीटर। अब एक और इंपॉर्टेंट बात तो बता दें, प्रतिरोध ताप पर प्रभावित करता है, लंबाई पर प्रभावित करता है, क्षेत्रफल पर से प्रभावित होता है, करता नहीं है, होता है यार, होता है। तो पता है जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है ना, विशिष्ट प्रतिरोध, बहुत काम की बात बता रहे हैं बच्चों, विशिष्ट प्रतिरोध यानी रो, ये एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, यह चालक का चारित्रिक गुण है, चारित्रिक गुण है। It is the characteristic property of conductor, यह चालक का चारित्रिक गुण है। समझे ये बात? यस। पता है कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी मतलब इसमें लंबाई से कोई परिवर्तन नहीं होता, चौड़ाई बदल दो तो, क्योंकि ये तो एकांक आयतन का है, तो ये भौतिक अवस्थाएं परिवर्तित कर देने पर इसमें परिवर्तन नहीं होता, ताप से प्रभावित होता। विशिष्ट चालकता किसी चालक की अपना अपना गुण होता है, अपनी प्रॉपर्टी होती है। तो लंबाई बढ़ाने पर प्रतिरोध तो बदलता है, प्रतिरोधकता नहीं बदलती। वो प्रश्न पूछते हैं एक चालक की लंबाई दुगनी कर दी गई तो प्रतिरोध दुगना हो जाएगा, परंतु प्रतिरोधकता नहीं बदलेगी, क्योंकि वो तो एकांक आयतन की होती है यार, एकांक आयतन की चीज कैसे बदलेगी, है ना। तो लंबाई चौड़ाई बढ़ा देने पर प्रतिरोध बदलता है, प्रतिरोधकता नहीं बदलती तो नहीं बदलती। ये चारित्रिक गुण है, ताप से प्रभावित होती है, ताप से प्रभावित होती है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे आगे, टू बी कंटिन्यू। नमस्कार।